मेरे यूट्यूब चैनल में आपका हर्दे स्वागत है आज मैं एक जार कोश्चन का स्टेट लेके आए हूँ जिसको मैं फटा फट सॉल्व करवाता हूँ अब बहुत आने वाले दिन के कोश्चन पेपर में बहुत महत्तव पूर है जो कि आप देख रहे हैं इस प्रकार न आपको पता दो अगल आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब कर ले आरव समाज की स्थापना किसने की स्वामी दयान ने पंजाब भासा के लिए पी कौन सी है गुर्मुखी भारत की मुख्य भूमी का दश्रितम किनारा कौन सा है कन्या गुमारी यह कोश्चन काफी पूछा गय किस बीमारी के उप्चार में होता है मदू में है बिच्छू किस राजे बिहू किस राजे का तहवार है आसाम यह भी कौश्चन यह भी कौश्चन दोस्तों बहुत इंपोर्टन है बिहू किस राजे का प्रसीत तहवार है आसाम कौन सा विटामिन औले प्रचुल मातरा में मिलती है विटामिन सी, ये वी कुशिचन बहुत सा सिमपल सा कुशिचन है, बहुत बार कुशिचन ये पूछा गया है एक्जाम में, मैं जितने एक्जाम है लेखपाल उपी पुलीस के लिए, तो इसके लिए आप जरूर जो है कि विलियम बैंटिक तो यह कॉस्चन दोस्तो सी कॉस्चन के निजूम्स्चन को मुझे हūता हो और देश में वा था चीन गॉत्बुद््ध का बचपन का क्या था सिद्धारत यह भी कॉस्चन दोस्तो यह कॉस्ष्चन का बच्पन नाम ड़ना होता मैं न नॉर्मली लिख्ष्चन है कि भारत में सरास्त्रबलों का सरवत सिनपति कौन होता है कि रत adapter किस 10 की कमी से होती है रात चनल विटामिन के कमी से होती है यह कि इस का तहवार है भंगल नाटू का तहवार तो दो offices पहले पताते हैं दो सब्सक्राइस की बहुत पूसता है तो जैबार से लिएक ते गिद्धा और भांगड़ा किस राजी की लोकनिय नित्र हैं, लोकनिय नित्र बहुत पार कोश्चन पूछ चुका है एक्जामों में, ये तो अन्दे परसंद आता ही आता है, युत्तर प्रदेश, पंजाब, बिहार, सब जगा से आता है, तो गिद्धा और भांगड़ा किस राजी की लोकनीत है पंजाब की पंजाब की लोकनीत गिद्धा और भांगरा है तेली वीजिन का अविस्कार किया जॉन लोगी बेर्स ने तेली वीजिन का अविस्कार किया भारत की पहली महिला शाषी का कौन थी रजिया सुल्तान ये तो बहुत मद्यकारी नितिहास से लिया गया है बहुत most important है मशली किसकी सहायता से सांस लेती है गल फेफरोर की सहायता से यह यूपीपी में कई बाप पूछ चुका है इंकलाब जिंदाबाद का नारा किस ने दिया भगत सिंग नॉर्मली सा है कोश्चन हर आदमी को पता होता है जलिया वाला बाग का हत्या कांड कहां वक कहां और और कब हुआ कि 1919 में अमरे सर में अब 1919 में जो है कि गांधी जी कौन सा कौन से यात्रा पर थे आप हमें कमेंट करके बताईए उनिस سवंडा इसरी में कांग्रेस छोड़ने के बाद सुभाश्यचन भोश्च ने किस दल किस फापना की फारवर्ड ब्लॉक की ये भी कोशन बहुत बार पूछा है दोस्तों मोस्ट इंपोर्टेंट है उन्हें 49 में कांग्रेश होनने के बाद सुबाशन बोश ने किस दलकिस अपने की फारवर्ड व्लॉक को इसकी भूली अगमत पंजाब के सरी किसे कहा जाता है लाला राजपतराय को कहा जाता है मंगलपणे ने 1857 में आपको पता होना चाहिए कि चरवी को लेकर उन्होंने अंदुलन छेड़ दिया था मंगलपणी जी एकी चरवी। करतोस में इसलिए उन्हें पहले अपना बलिदाना 157 में विद्रो के द्वारा दिया था भारत की पहली महिलाराजयपाल पाल कौन थी सरुजणी नाइडू बहुत बार मोस्ट इंपॉर्टेंट है यह सरुजणी नाइडू भारत की पहली महिला राजेपाल सरुजणी नाइडू कि माउंट एवरेस पर दो बाचाहई करने वाली पहली महिला कौन थे संतों स्यादो ब्रह्म समाज की स्थापना किसके द्वारा की गई राजा राम मुहन राय के द्वारा की गई ब्रह्म समाज का नाम जहां आएगा राजा राम मुहन राय स्थापना इनके द्वारा की गई थी स्वामी दयाननस्वत्ति का मूल नाम क्या था मूल संकर तो ऐसे समेटिस्ट्रि कि मुल शंकर कर दमी स्वामिह संकर स्वाया संकर स्वाया की साथ्व मूलकर वेदा की ओल मेदा यो लोट का नारा किस ने दिया दायानन स्वायशनी ό win जी ने डिया यह सद्वाया की तो स्वामिभ्यका नंद के द्वारा वास्को डिए घामा शवाला में पूर्दगाल का वास्कोडीगामा भास्कोडीय का रहने वाम हल जैपूर में इस्तित है तो हमारे कोश्चन हो चुके हैं 33 अब हम चलते हैं अगले कोश्चन पर तो सबसे पहले फिन से मैं बता दो अगल आपने जो है कि मेरा चैनल सस्क्राइब जरूर कर ले तो यहां देखिए अगला कोश्चन सिख धर्म का इस्थापक कि सिख गुरु को मानजयता है गुरुनानक को आपको पता होगा अगला पर दोस्तों होगे तो आपको पता होगा कि बैसाखई होती है लह पुरुस्cus को कहाता है सबसे बंदन बंबाई पटल को किरा और अभी आप बहुति लेख लाधे जेला pepper हुआ बहुति हाल में है कि गुजरात में में जो बताहिए जो एक अंसेजरी कि तत्में लौन जो यह लग पुरूच का प्रत्यमा बना है नेता जी सुभास्ता जी दिलनि इस्तित वहादू सास्थ्री की समाधी का क्या नां आर्व भारत के रचिता कउन्ते महर्थी देवियाश्य एंडिन सब को आना चाहिए और सास्त नामक पुस्तक किस ने लिखी थी चारक के कोटियल और सास्त नामक पुस्तक लिखी थी ठीक है जिसमें और सास्त का यह मतलब है कि राजनीती के बारे में कोटियल ने बताया है जय जवान-जय किसान का नारा किस ने दिया लाव पहस्व दूसरास्तिर जी ने इनकर कूरcra ब्रag делать दरवत गया हो तो आप सामने से देखे सब्सक्राइब लाइक कमेंट फटाप फटाप करिए और सेर करिए दोस्तों को इसा मोस्ट इंपोर्टन्ट है आने वाले एक्जाम में सविधान सभा की प्रार्यूद सेमिति के अध्यच कौन थे ड्यक्टर भेम रांबेटकर विस्व रेट क्रास दीवस किस तारीक को मना ज बाएक जैपन को सुर्यदय का देश कह लाता है, को अंतरintéश्टी महीला दीवस की स्थिथी में मना जाता है अंतराश्टी महीला दीवस 8 मार्च को मना जाता है यह भी मुच्ट इंपोटेंट रहे क्योंकि महील महीला टी प्रती आजकल सरकार जादे ही जागूख है तो ऐसको जरू से देख लीजेगा अंतराश्टी महिला दिवस आठ मार्च को मना जाता है छेत्रफल की दिष्टी से भारत में सबसे छोटा राज्य कौन सा है ये कोश्चन दोस्तों मैं कितनी बार कोई पेपर में देख चुका हूँ गोवा तो छेत्रफल की दिष्टी से राजोग गुवा है और डिट एंगोर ने किस राज 700 की प्रसीद्ध कोई था है के रचल में दिनली भारत की राज्दानी कं बनी 1911 सबसे चमकीला ग्रह कौन सा राष्ट Кराश्टी पक्षी कौन सा है बाग वाद कर राष्टी जलीप कौन को अाम भारत कर राष्टी फुल कोन सा है कमल प्यड़्येद त्या को सब्सक्ति भारत कर राष्टि ज्ञंडे की लंबाई और चड़ाई में अनुपात कितने होते हैं तीन बाई दो यह कुश्चन भी दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट है यह कई बार पेपर में आ चुका है भारत का राश्टी गांग किस ने लिखा यह भी नॉर्मली सा कोश्चन रविंदरनाथ टैवोर राश्टी गीत किस ने लिखा है वंदे मात्रम भारत का राश्टी गीत किस ने लिखा है भंकीम चंद टकर जी भारत का राश्टी गेत वंदे मात्रम है और राश्टे गांग किस ने लिखा है रमीद ननाथ टैगो ने भारत का राश्टी गीत किस ने लिखा है वंकीम चं तगरीं महत्मा गांडी को राश्चर्ट हान सबसे पच्छन कहा प्रेगत सुभाषचन बोस में आपको पता होगा कि बारे में अक्म आपने जूरी नहीं पड़ा हमारा राश्टी पंचांग कौन चाहे शक्त संब्वत ये भी कोश्चन बहुत आता है राश्ट्रगान गाने की अवधी कितने सेकंड की है बावन शेकंड की रेडियो एक टियोता की खोच किसने की थी हेनरी बेकल ने संबंद सरी को किस आंग से हिर्ये मानवसलिए की किस घंथियोगों माश्टर घंथि कहाया तंव ये सब हई स्कूल इंट्र का कॉस्टेंस है कारबन का सर्वाधिक उद्दय रूप कौन सा है हीरा हीरा कारबन का तो जो होता है ना वह सरवादिक सुध्य रूप होता है और यह मोश्ट इंपॉर्टेंट है एक सरे का अविस्कार किस ने किया था और राट जन ने एक सरे काई अभिस्कार किसे ने किया था राट जन ने यह भी कोश्चन मोस्ट इंपोर्टेंट है यह हो गया हमारा कोश्चन गोंगतर अब हम चलते हैं अश्ची अब चलते हैं सत्तर की ओर दोस्तों मैं फिन से बोलना हो कि क्यों अलाने सब्सक्राइब को लिए इसका नाम था फौट पाटो इसनल पर किस धात्यु का प्रियोग मानो द्वारा सबसे पहले किया गया प्राची नितियास में जो मिलता है अंत्रिच यात्री को प्रहां आकाश कैसे दिखाई पड़ता है काला दूरबीन का विसकार किस ने किया था गैली लियो ने गैली लियो ने दूरबीन का विसकार किया था यह भी most important है लिखना हो तो लिख सकते हैं दिल्ली स्थित महत्मा गांधी की समाधी का क्या नाम है राजगाट यह भी most important है दोस्तों भारत में पहली रेल कहां से कहां तक चली थी भारत में पहली रेल बंबई से थाने तक चली थी भारत में पहली बार मेट्रो सेवा किशनगर में आरम हुआ था तो कोलकाता यह आप कन्फ्यूज मत होईएगा हमेशा यहां पे गलती हो जाती है कोलकाता यहां पे और वहां पे question बंबई में लगा देते हैं तो अगर पुछेगा कहां से कहां तक चली थी रेल के बारे में में पुछेगा पहली बार तो आपको मुंबऑी लगाना है मंबई इस दमी एवर्तमान में मुंबई नाम है और पहले मंबई नाम था बंबई से थाने तक चली थी बंबई से थाने तक याद रखना है back to mean पहली बार जो है कोलकाता में में चलाया गया था भारत में रेल का बश्कार कि शनभा थे में सॉरी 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 भरत में पुछा है ये भारत के प्रथम अंत्री चयात्री थे भारत की प्रथम महिला मुख्यमंत्री कौन थी ये कोश्चन बहुत बार पूचा है भारत की प्रथम महिला मुख्यमंत्री थी स्री मती सुचेता क्रिप लानी हरियाना के पहले मुख्यमंत्री कौन थे हरियाना के पहले मुख्यमंत हिसली पंडित भगवत डयाल सालमा थे संयोगतर राष्ट-ःसंग की स्थापना कब हुई थी ये कॉश्चय आप नोट कर सकते हैं संयोगत्रान संक इस थापना कब हुई थी संयोगतर राष्ट-ःसंग की स्थापना 24 Het टूबर Koreà rifap प्रश्यूंत्र के पहले मास चीओं तो तो तर्श्यूंत्राष्ट्र संग्र के कितने देश सदस्य है कि एक सो तिरानबे देश जो है सरीयोंक्त राश्ट्र संग स्रच्छा परिशत के कितने देश सदस्य होते हैं तो उसमें 15 जो है सदस्य होते हैं सेखर राह्त्रेश्ट्य स संग स्रुच्छा परस्फत्त में किसने देश इसथाय सराँस्ची यह उता है पर्माणेटली यह 15 जो यह 15 जी रफ़ पर भधलते रहते हैं जय सबत lugantu पर चुनाव होता तो यह सब इस्थि थे एंतर राष्ट्र और दहीं कि अधिक हालेंड में से यह कोश्ट्र अभी हाल के पेट याम में था तकी अंतर राष्ट्र नहुंद राष्ट्र संग के वर्तमान महासची कौन है बान की मून संहिंत्राष्ट्र संगी के वर्तमान महासची बान की मून है संहिंत्राष्ट्र महासभा में हिंदी में भासर देने वाले भारती कौन थे तो बहुत प्रिय हमारे नेता अचल विहारी बाच्च पेई जी जो की संहिंत्राष्ट्र महासभा में हिंदी में भारत देने वाले भारती थे मर्ताष्ट्र संक स्युष्ट्र के नित सवर्च्षा परिश्ट के 23 21bee कि कि युठर वर्स के लिए 2 वर्स के लिए संहिंत्राष्ट्र संग में नित थे अलकि छुना होता है सेग्र राष्ट्र संग का उनिस सो तिरानवेवा असरे से कौन सा देश बना रच्छे सुदान मतलब सबसे लाश्ट देश 113 वा का मतलब सबसे लाश्ट देश दच्छे सुदान तो किश्ट विटामिन की कमी से खून का रुकाव बंद नहीं होता है विटामिन के के कमी हो जाएगे तो आपका खून रुखना बंद नहीं होगा हिंदी दीवस कम मना जाता है 14 सितंबर को यह question most important है ना जानी कितनी बार पूछ चुका है question में ऐसे देगा 14 सितंबर 12 सितंबर 10 सितंबर तो आपको डेट याद रखनी है 14 सितंबर हिंदी दीवस कम मना जाता 24 सितंबर सभिधान के किस अनुच्य है द्वारा हिंदी को राश्ट्य गान घोसित किया गया है तो को पता होना चाहिए सविधान के अदुछेट 343 में हिंदी को राष्ट भासा घोसित किया है राष्ट भासा घोसित किया गया है कि ओलंपिक खेलों में एकल इस परधा में स्वड़ पतक जीतने वाला एक माल भारती कौन था अभी अभी नो बिद्रा कि ओलंपिक यह थोड़ा को कुश्चन पुराना है तो इसको आप हटा दिएगा ओलंपिक खेल का यह जो है कि ओलंपिक इस तमय वर्तमान में तो आप जान रहे हैं ओलंपिक में सब्सक्राइब इन लाए निरज चौपड़ा है तो इसको जो है कि आप यह पुराना कॉश्चन तो इसको आपór यहां पर आप समझ लेज़ेगा निरच छोपड़ा ने अभी वह जो है कि असेना से हैं जो है ओलम्पीक खिलो का योजन किस वर्स औलम्पीक खिलो का योजन कितने वर्सों के बाद होता है सन 216 में उलम्पीक खिलं कहा हुझगे औरों में औलम्पीक खिलो कहां है सित्मबर फिरियाना की कौन सी नुचल को 20 प्रसिद्ध है मूर्रा है प्रसिद्ध सीतला माता मंदिर कहां इस्तित है गुरगाओं में बहुत प्रसिद्ध मंदिर है मासितला का विशाल हरियाना पार्टी किष्णे बनाई थी राज विरेंद सिंग ने दोस्तों 100 कोश्चन का मैंने बता दिया अब इसके बाद मैं 100-100 कोश्चन का आप मेरा चैनल को सस्क्राइब करें वीडियो को अधिक से दिक शेयर करें यह आने वाले आगामिज्द एक्जाम के लिए मोश्ट इंपॉर्टन है अगल आपने सस्क्राइब नहीं किया है तो आप सबसे पहले सस्क्राइब करने सौ कोश्चन का जो है कि यह मेरे चैनल का नाम है एक उज् है कि अभी 100 तक है 100 के बाद मैं आप 100 100 100 करके आपको 1000 कोश्चन में इंपोर्टन बता दूंगा उसके बाद आपको रिजनिंग का भी कोश्चन में सॉल्व कराऊंगा जाहिद फोकस करोंगा क्योंकि जीएस बहुत बढ़ा है तो दोस्तों मेरा यूटूब चैनल देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद और इसको अधिक से अधिक सेयर करें जिससे आपके फ्रेंडों के पास भी पहुँच सके और आप आमी एक्जामों में सफलता हों आगमी एक्जामों में आपको सफलता प्राप्त करें माविंद्वासनी आप पिर दया हमेशा बनाए रहे हैं आप हमेशा सफलता की ओर अग्रेसर रहे हैं धन्यवाद